मेरे साथ हैं सुकदेव सिंग गोगा मेडी की बेटी बड़ी बेटी है उर्वशी बेटा क्या हुआ था यह जो पुरा खटना करा हुआ बहुत दुख्की बात है क्या कहते थे पापा क्या आपको कभी इस बारे बता है कि धमकिया मिल रही है हाँ बिलकुल मेरे पापा ने बड़े बुजूर्ग है सबी को यह बात पता थी कि धमकिया मिल रही है चाहिए वो पाकिस्तान हो चाहिए वो पंजाब हो चाहिए वो कोई भी प्रदेश या फिर कोई भी कंट्री हो मितलब कोई भी जगह से ऐसे नहीं था कि धमकिया नहीं मिल रही हो लेकिन मेरे पापा पूरी ऐसे बोल रही है कि बहुतर घंटों में हम उन्हें ढूंड कर उनका मडर कर देंगे लेकिन उन्होंने पहले तो ऐसा कुछ नहीं किया पहले तो इनको जैसे होश भी नहीं था सरकार अब उठी है जब पूरे राजस्थान बंद है पूरा भारत बंद है लापरवाई तो कहीं ना कहीं थी पूलिस की अब क्या कह रही है पूलिस को कि उन्होंने कहा है कि बहतर घंटे गंदर आरूपियों के गृफ्तारी कर देगे लेकिन जो पापा के साथ हुआ आपके तो वो किसी और के साथ नहों इसके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप मैं यही कहना चाहूंगी कि प्रिशासन जो है हमारी सरकार है वो कभी उठती ही नहीं है अगर हम उन्हें कहा दे कि हमें धंकिया मिल रही है या बदमाश हमारे सामने ही खड़ा है बंदूक लेकर तो भी वो कभी जागती ही नहीं है लेकिन जब ऐसा कोई काम हो जाए जैसे मेरे अननत्पाल जो मेरी चाची चाचु इमानलो मेरे पापा के भाई ही थे उनके प्रकरंड में ऐसा मिखी नहीं किया अब जब इसब और तो तो भी प्रशासन अब उठी है जब पूरा भारत बंद आ पूरे भारत में अंधोलन हो रहे हैं बादूर बेटी हैं आप तो क्या लगता है कि अगर पुलिस एंकाउंटर करती है तो क्या नियाय मिलेगा तो आरोपियों को एंकाउंटर करती है उनके पास उनको ढूंडने की क्योंशिस तो उन्होंने पहले भी नहीं की अबलकुल यह सुक्देव सिंग होगा मेडी की बेटी बहुत दूर बेटी है जिसने अपने पिता को खोया है और इस बेटी ने भी ये कहा है कि जो लापरवाई है वो पूरी तरीके से प्रशाशन की है और अगर एंकाउंटर भी होता है आरोपियों को तब भी नयाई नहीं मिलेगा क्योंकि इनका कहना है कि इनके पिता को नयाई जब मिलता जब जो है समय रहते हो उने सुरक्षा मिल जाती मिरस्योगी शक्ति सिंग के साथ धवजा रहा है